Hello everyone, I am Ankush, welcome to the channel JEE Umeed. So आज हम पढ़ेंगे principle of principle of homogeneity. ये units and dimensions का बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है। प्रिंसिपल बड़ा छोटा सा है, बट इस पर से बड़े ट्रिकी सवाल बन के निकलते हैं, राइट, जहां पे आप लोग फंस जाएंगे, राइट। तो इसीलिए इस प्रिंसिपल को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। और यहाँ पे हम कुछ रियल एग्जाम्पल्स भी यूज करेंगे, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स भी यूज करेंगे, जिससे कि ये प्रिंसिपल हमें क्रिस्टल क्लियर हो जाए, राइट। बट बिफोर स्टार्टिंग फटाफट ये इंस्टाग्राम पेज आप फॉलो कर लें, जिसके थ्रू आप और हम कनेक्ट कर सकते हैं। ये Telegram Channel है जिस पर आपको नोट्स मिलते रहेंगे डेली बेसिस पे, डेली प्रैक्टिस शीट्स मिल जाएगी जिसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने को मिलेंगे, टाइम टेबल आपको यहाँ मिल जाएगा, माइंड मैप आपको यहाँ मिल जाएगा, वगैरह वगैरह सब कुछ मिल जाएगा इन शॉर्ट, राइट। और अगर फिर भी कुछ बच जाता है तो anand mani dot com website को आप ब्राउज बुक मार्क करके रख सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं principle of homogeneity. So this principle states that the dimensions of all the terms in a physical expression should be same. कहने का मतलब है कि physical quantities separated by symbols plus or minus or equal to or greater than or less than have the same dimension. तो अभी हम पहले एडिशन और सब्ट्रैक्शन की बात करते हैं। दो क्वांटिटीज है, उन दोनों को जब हम एडिशन ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हम तभी कर पाएंगे जब दोनों क्वांटिटीज का नेचर और कैरेक्टर सेम हो। कैरेक्टरिस्टिक सेम हो का मतलब डायमेंशन दोनों के सेम होने चाहिए। जैसे एक बिल्कुल बेसिक एग्जांपल लेता हूं जो आप भी समझ जाएंगे क्या कहना चाह रहा हूं मैं। यहां पे अगर मैं वन मीटर लेता हूं और उसको मैं ऐड कर देता हूं टू मीटर्स, राइट। मीटर मीटर दोनों लेंथ है, दोनों के कैरेक्टरिस्टिक सेम है, right. One metre plus two metre अगर मैं करूंगा तो आपका आंसर आएगा थ्री मीटर, राइट। बट अगर मैं ऐसा कर दूं कि वन मीटर को मैं ऐड कर दूं टू केजी से, तो क्या आप ऐड कर पाएंगे इनको? नहीं। वाई? बिकॉज वन मीटर आपका लेंथ हो गया, लेंथ कैरेक्टरिस्टिक हो गया, और टू केजी आपका मास का कैरेक्टरिस्टिक हो गया। तो मास के कैरेक्टरिस्टिक को आप लेंथ के कैरेक्टरिस्टिक से ऐड नहीं कर सकते। सिमिलर फैशन में हम सब्ट्रैक्ट भी नहीं कर सकते, राइट। ये तो हो गई एडिशन और सब्ट्रैक्शन की बात। अब आते हैं हम कंपैरिजन पे। ये क्वांटिटी इस क्वांटिटी से ग्रेटर है या ये क्वांटिटी इस क्वांटिटी से लेस है, ये क्या हो रहा है? कंपैरिजन हो रहा है बिटवीन द टू क्वांटिटीज। अब क्या आप रियल लाइफ में कभी दो ऐसी क्वांटिटीज, दो ऐसी चीजों को कंपेयर करते हैं क्या जिनका कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंट है? जैसे फॉर एग्जांपल कभी आपने एप्पल को ऑरेंज से कंपेयर किया है क्या, राइट? जब भी हम कंपैरिजन करते हैं तो एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन वो होता है, राइट। तो सिमिलरली इन दिस केस जब हम दो क्वांटिटीज को कंपेयर करेंगे, राइट, तो दोनों का कैरेक्टरिस्टिक और डायमेंशन सेम होना चाहिए, तभी तो हम कंपेयर कर पाएंगे, राइट। क्या हम किसी फिफ्थ क्लास के बच्चे को फर्स्ट क्लास के बच्चे से कंपेयर कर सकते हैं क्या? नहीं। हम जब कंपेयर करेंगे तो दोनों जो बच्चे होंगे वो फिफ्थ क्लास के होंगे, फिफ्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड के होंगे, तभी तो हम कंपेयर कर पाएंगे, राइट।
तो यही चीज है, तो यही आपका होमोजेनिटी प्रिंसिपल है कि आप ऐड और सब्ट्रैक्ट उन्हीं क्वांटिटीज को कर सकते हो जिनका कैरेक्टर और डायमेंशन सेम हो, right. In a similar way आप दो क्वांटिटीज को तभी कंपेयर कर सकते हो जब उनका कैरेक्टर या डायमेंशन सेम है। That's it. ये है आपका principle of homogeneity. बिल्कुल सिंपल सा है, बट इस पे जो सवाल बनते हैं बड़े ट्रिकी से बनते हैं, राइट। जैसे एक एग्जांपल हम ये ले लेते हैं, ये एग्जांपल मैंने यहाँ लिखा है, ये इक्वेशन आप लोगों को सबको पता है, जिसने भी काइनेमेटिक्स पढ़ा है, right, motion in a straight line, उसने ये इक्वेशन जरूर पढ़ी होगी, s is equal to U T plus half A T square. यहां पे आप देख सकते हैं सबसे पहले ये ut का, ये ut एक क्वांटिटी हो गई पूरी कंबाइंड, at स्क्वायर एक क्वांटिटी हो गई, राइट। इनके बीच में हमने क्या कर दिया, प्लस कर दिया, मतलब ut को हमने ऐड कर दिया at स्क्वायर से, राइट। तो हम कब कर पाएंगे, तब जब ut का कैरेक्टरिस्टिक या ut का जो डायमेंशन है और at स्क्वायर का डायमेंशन सेम होना चाहिए। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, according to this principle the dimensional formula of ut must be equal to dimensional formula of at square, तभी तो ऐड कर पाए, राइट, तभी तो ये फिजिकल एक्सप्रेशन बन पाया। सिमिलरली जो s है डिस्प्लेसमेंट, राइट, यहां पे जो s डिस्प्लेसमेंट है दैट इज इक्वल टू, तो जब मैं किसी एक क्वांटिटी को ऐड करता हूं दूसरी क्वांटिटी से तो जो रिजल्ट आता है वो भी तो सेम कैरेक्टरिस्टिक वाला होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल जब मैंने वन मीटर को टू मीटर से ऐड किया तो आंसर भी आपका थ्री मीटर आया, राइट। तो one metre is length, two metre is length, तो जो रिजल्ट आया उनका वो भी लेंथ है, राइट। तो जब हम दो क्वांटिटीज को ऐड या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो भी उसी कैरेक्टरिस्टिक और डायमेंशन का हो, हो, होगा, वो डेफिनेटली होगा, राइट। तो यहाँ पे जो एस है डिस्प्लेसमेंट, उसका भी कैरेक्टरिस्टिक और डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा, इनके बराबर होगा, राइट। तो यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं, सो, यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि dimensional formula of S is equal to dimensional formula of UT is equal to dimensional formula of AT square. That's it. This is your principle of homogeneity. अब हम देखते हैं इस पे सवाल कैसे आते हैं, राइट। तो एक एग्जांपल हम ले लेते हैं क्विकली। तो एक एग्जांपल ले लिया जाए, let suppose velocity is equal to some constant a plus b into t कर देते हैं, where a and b are unknown constants and t is time, right? V आपका वेलोसिटी हो गया, ऑलराइट, t आपका टाइम हो गया। आपको फाइंड करना है, फाइंड dimensional formula of A and B. A and B are unknown quantities, okay? A और B के बारे में हमें नहीं पता, तो A और B का मुझे डायमेंशनल फॉर्मूला फाइंड करना है। जब भी ऐसे सवाल आए ना जिनमें एक से ज्यादा क्वांटिटी का आपको डायमेंशनल फॉर्मूला या डायमेंशन फाइंड करने हो, तो समझ जाना यहाँ पे principle of homogeneity कहीं ना कहीं लगने वाला है। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देखिए एक क्वांटिटी है ए, राइट, एक क्वांटिटी है ए, सॉरी, जिसको हमने ऐड कर दिया है बीटी से। तो सबसे पहले तो फटाफट मैं क्या लिख देता हूं, ए का जो डायमेंशन होगा, डायमेंशनल फॉर्मूला होगा, वो किसके बराबर होगा, बीटी क्वांटिटी के बराबर, राइट। और ये दोनों किसके बराबर होंगे, वेलोसिटी के डायमेंशनल फॉर्मूले के बराबर, राइट। क्या आप समझ पा रहे हैं क्या कर रहा हूं मैं, राइट। अब हम वन बाय वन देख लेते हैं। ये हमने principle of homogeneity लगा दिया है, राइट। अब यहां पे देखिए ए का कैरेक्टरिस्टिक और वेलोसिटी का सेम होना चाहिए, मतलब ए क्या हो गया, वेलोसिटी हो गया ना, तो ए का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ए का डायमेंशनल फॉर्मूला हो जाएगा length t to the power minus one, या आपका ए का डायमेंशनल फॉर्मूला आ गया। तो ए क्या है, वेलोसिटी है, वेलोसिटी का कैरेक्टर है, राइट। अब आता है बी, बी की बात करते हैं। तो b इंटू टी का जो डायमेंशनल फॉर्मूला आएगा that must be equal to velocity का dimensional formula which is L into T minus, sorry T minus one. तो यहाँ पे b का डायमेंशनल फॉर्मूला हमें नहीं पता, बट t का डायमेंशनल फॉर्मूला हमें पता है, T capital T into L T minus one. तो यहां से आपका b का डायमेंशनल फॉर्मूला आ जाएगा, राइट। क्या आ जाएगा, L T माइनस टू। तो ये कैरेक्टरिस्टिक किसका हो गया, ये एक्सेलरेशन हो गया, right. So B is acceleration. तो यहाँ पे हमने with the help of principle of homogeneity आराम से ए और बी के डायमेंशनल फॉर्मूले फाइंड कर लिए, राइट। एक और एग्जांपल ले लिया जाए क्विकली, एक और एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, राइट। एक इक्वेशन ले लेते हैं जो आपने डेफिनेटली पढ़ी होगी, जिसे हम वंडरवॉल इक्वेशन बोलते हैं, right. And that van der Waals equation, van der Waals equation is pressure P plus A into V square multiply with V minus B is equal to N R T. ये रियल गैस इक्वेशन होती है, जिसे हम वंडरवॉल इक्वेशन भी बोलते हैं, राइट। हम ये गैसियस स्टेट में पढ़ते हैं, मोस्टली ये आपको केमिस्ट्री में देखने को मिलेगा, ऑलराइट। तो इस इक्वेशन में हमें फाइंड करना है, find dimensional formula of A and B. यहाँ पे ए और बी का हमें डायमेंशनल फॉर्मूला फाइंड करना है। Find Dimensional, wait a sec, dimensional formula of A and B, right. यहाँ पे बाकी क्वांटिटीज आपको गिवन है, जैसे P, P का मतलब है प्रेशर, V का मतलब है वॉल्यूम, N का मतलब है नंबर ऑफ मोल्स, T का मतलब है टेम्परेचर एंड R का मतलब है गैस कांस्टेंट। ओके, तो यहाँ पे जो भी एज यूजुअल जो इनके मीनिंग है वही है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं V माइनस B पे फोकस करता हूँ। देखिए आप अगर V माइनस B पे फोकस करेंगे, राइट, तो यहाँ पे एक वॉल्यूम क्वांटिटी है जिसको हमने किससे सब्ट्रैक्ट किया है, B से सब्ट्रैक्ट किया है। तो वॉल्यूम और B को हम तभी सब्ट्रैक्ट कर पाएंगे जब दोनों का कैरेक्टरिस्टिक और डायमेंशन सेम होंगे। तो V का जो डायमेंशन है वही B का डायमेंशन, राइट। सो B का डायमेंशन क्या होता है, यहां पे मैं लिख देता हूं। So dimension of V is equal to dimension of B, right. और V is volume, मतलब लेंथ का क्यूब। तो B का डायमेंशन आपको बड़ा फटाफट जल्दी से आ गया है, L क्यूब, राइट। तो कहने का मतलब है जो B का डायमेंशन है ना वो वॉल्यूम ही है। सो V का जो कैरेक्टरिस्टिक है दैट इज वॉल्यूम, ऑलराइट। अब आते हैं हम A पे। अब यहां पे भी आप देख सकते हैं P प्रेशर को हमने ऐड किया है A बाई वी स्क्वायर से, तो यहां पे भी principle of homogeneity लगा लें हम। तो P का जो डायमेंशन फॉर्मूला होगा that must be same as A by V square का, राइट। तो P का डायमेंशनल फॉर्मूला हम फाइंड कर सकते हैं। P का फॉर्मूला हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। P होता है force divided by area, right. तो फोर्स डिवाइडेड बाय एरिया, तो ये आ जाएगा, हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं वैसे, तो M L to the power minus one, T to the power minus two, ये आपका प्रेशर का डायमेंशनल फॉर्मूला आ जाएगा, इज इक्वल टू ए का डायमेंशनल फॉर्मूला अननोन है, हमें नहीं पता, राइट। वॉल्यूम स्क्वायर मतलब length to the power six, right. तो यहां से आप इजीली बड़े आराम से ए का डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल सकते हैं, M L to the power plus five and T to the power minus two. ये आपको ए का डायमेंशनल फॉर्मूला मिल गया। यहां से बी का हमने निकाल दिया, ए का निकाल दिया और आपका question complete. Alright, so that's it as far as principle of homogeneity is concerned. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब करें और वाकई आपने अगर कुछ सीखा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, उन्हें भी मौका दें कुछ सीखने का। Thank you, bye bye.